आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello and welcome to Doubtnut. हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन है, a certain non volatile electrolyte contain 40% carbon. कितना carbon है? 40% carbon है, 6.7% hydrogen है, 53.3% क्या है हमारे पास? Oxygen है। An aqueous solution containing 5% by mass of solute boils at 100.15 degree Celsius. Determine the molecular formula of the compound. हमें compound का क्या निकालना है? Molecular formula निकालना है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, H C H O, C H three O H, C two H five O H या फिर C six H twelve O six. ठीक है, आंसर देख लेते हैं। हमें दे रखा है बॉइलिंग पॉइंट दे रखा है 100.15 डिग्री सेल्सियस। इसका मतलब डेल्टा टी बी यानी कि इंक्रीजिंग बॉइलिंग पॉइंट कितना है? 0.15 डिग्री सेल्सियस, क्योंकि वाटर बॉयल किस पे होता है? 100 डिग्री सेल्सियस पे होता है। और ये बॉयल कितने हो रहा है? 100.15 डिग्री सेल्सियस। डेल्टा टी बी क्या है? 0.15 डिग्री सेल्सियस। और हमें ये पता है कि डेल्टा टी बी होता है आई के बी इंटू एम, आई के बी इंटू एम, जहाँ आई होता है आपका वैंट हॉफ फैक्टर। आई क्या होता है आपका? Van't Hoff factor. K B, K B होता है आपका boiling point, boiling point constant. K B होता है बॉइलिंग पॉइंट कांस्टेंट। एम होती है आपकी मोलैलिटी। एम क्या होती है आपकी? मोलैलिटी। और डेल्टा पी क्या होता है? Delta T B, delta T B क्या होता है? Increase in boiling point, increase in boiling point. तो यहाँ पे आई इक्वल्स टू वन हो जाएगा, क्योंकि जो, जो कि, क्योंकि जो हमारा compound है वो डिसोसिएट नहीं हो रहा है, तो आई इक्वल्स टू वन। के बी हमें दे रखा है, के बी दे रखा है हमें 0.51 सेल्सियस पर मोलालिटी। ठीक है, और मोलालिटी होती क्या है? मोलालिटी, मोलालिटी होती क्या है? होती है moles present in 1 KG solvent, moles present in 1 KG solvent. हमें दे रखा है 5% बाय मास दे रखा है, इसका मतलब क्या है? 5 ग्राम सॉल्यूट इन 100 ग्राम solution.
यही होता है 5% मास बाय मास का मतलब। इसका मतलब 5 ग्राम सॉल्यूट है आपका इन 95 ग्राम सॉल्वेंट। क्या है, क्या है? 5 ग्राम सॉल्वेंट है हमारा 95 ग्राम सॉल्वेंट में। तो मोलैलिटी कितनी हो जाएगी? 5 जो है सॉल्यूट का मास है अपॉन सॉल्यूट का मोलर मास, जिसे हम बड़ा एम कह देते हैं, इंटू 95 इंटू 1000, ये आ जाएगा आपके पास मोलैलिटी। क्या आ जाए, क्या आ जाएगा आपके पास? मोलैलिटी। अब पुट कर देते हैं, delta T B one five M, M हो गया हमारे पास ये इंटू के बी, के बी क्या है? पॉइंट फाइव वन, के बी क्या है? पॉइंट फाइव वन। तो जब हम यहाँ से एम निकालेंगे तो एम आएगा आपका 180 ग्राम। क्या आ गया? 180 ग्राम। तो मोलर मास क्या आ गया? ये आ गया आपके पास मोलर मास। क्या आ गया आपके पास? ये 180 ग्राम्स क्या आ गया आपके पास? मोलर मास। अब इस compound में 40% तो carbon है, 40% carbon है, यानी कि 180 इंटू फोर्टी बाई हंड्रेड इतना carbon है, एक से एक, मतलब 72 ग्राम carbon है, यानी कि 72 बाई ट्वेल्व, ट्वेल्व क्या है? carbon का molar mass is equal to 6, यानी कि 6 एटम होंगे carbon के इसके एक मॉलिक्यूल में। तो carbon, carbon कितने हैं? carbon आ गए आपके पास 6। तो हमारे पास carbon कितने आ गए? carbon आ गए हमारे पास 6। अब देख लेते हैं hydrogen, अब देख लेते हैं hydrogen. hydrogen दे रखे हैं 6.7%, यानी कि one eighty into six point seven by hundred. जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करते हैं तो आंसर आया था 12 ग्राम। इसका मतलब 12 एटम्स होंगे hydrogen के एक मॉलिक्यूल इस compound में। ठीक है, अब देख लेते हैं हम oxygen, अब देख लेते हैं हम oxygen. oxygen, oxygen आपको दे रखा है, oxygen दे रखा है 53.33%, यानी कि, यानी कि one eighty into fifty three point three by hundred. ठीक है, जब हम इसे कैलकुलेट कैलकुलेट करते हैं तो आ जाता है 96 ग्राम। तो 96 बाय सोलह, सोलह क्या है? oxygen का मोलर मास, यानी कि ये भी क्या आ गया 6, यानी कि oxygen कितने आ गए? 6। तो 6 carbon, 12 hydrogen और 6 oxygen, तो ये आ गया C six H twelve O six. क्या आ गया? ये आ गया आपका C six H twelve O six, यानी कि डी ऑप्शन आपका आंसर। तो आंसर क्या हो गया आपका? D option. Thank you students.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।